सुशान सिंग रादपूत के जीजा विशाल कीर्थी का बयान आया है उनका ये कहना है कि पडिवार अभी भी काफी दुखी है और अभी हमारी प्योटी एक दूसरे का ध्यान रखना है उन्होंने ये बयान नैपोमीटर को लेकर दिया है क्योंकि कल नैपोमीटर की पहली रेटिंग आई जिसमें सड़क टू को 98% नैपोटिस्टिक बताया गया इसी को लेकर उन्होंने कहा है कि ये सरफ हमाई दर्फ से एक छोटा ट्रिप्यूट है ये प्रॉफिट कमाने के लिए या कोई बिजनस का प्लैटफर्म नहीं है और अब जो है विशाल कहते हैं वी अस्टिल ग्रीविंग आफ फोकस नौ इस तो टेक केर अफ एच अदर आई शेर माई ब्रॉफिटर्स आइडिया उफ नैपोमिटर बिकॉज छिप्काहिए बिकॉस असाइड प्रॉफिटर्फ प्रॉफिटर्फर्छ नोग प्रॉफिटर्व फिर्स प्रॉषद्टी ये मेरे एक बहाई का आइडिया था जिस्से मैंने शेयर किया ताकि लोग गुम्रहाना हो औने सहीं इफ्वर्मिशन लेकिन यह अभी हमारी पहली प्रियोर्टी नहीं है, इस पर आगे भी काम चलता रहेगा, यह ट्रिब्यूट है, इसको यह वोलेंटरी बनाया गया है, इसको प्रॉफिट के लिए नहीं बनाया गया है, तो कही न कहीं उनके जीजाने इस बात को क्लियर किया है, कि इस बात की भी घूश्णा की थी कि मैमोरियल आएगा, बहुत सारी चीजे होंगी, फांडेशन बनेगा, सारी चीजे पाइपलाइन में है, और जो नेपोमीटर है, उसी की कड़ी में यह लॉंच हुआ, और इस पर जो है सड़क्टू की रेटिंग आई, लेकिन उनके कुछ भी प्रॉफिट कमाने के लिए नहीं है, यह सिर्फ और सिरफ लोगों को गाइड करने के लिए है,